मध्य प्रदेश में भाजपा सरकार के कार्यकाल में पटवारी भर्ती में हुए घोटालों के विरोध में सोमवार को युवा कांग्रेस के नेतृत्व में बागली एसडीएम कार्यालय पहुंचकर राज्यपाल के नाम ज्ञापन सौंपा है।
इस दौरान कांग्रेस के नेताओं के नेतृत्व में बड़ी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता रैली के रूप में एसडीएम कार्यालय बागली पहुंचे, जहां पर एसडीएम शोभाराम सोलंकी को राज्यपाल के नाम ज्ञापन सौंपा गया, जिसमें बताया कि मध्य प्रदेश में हाल ही में हुई पटवारी भर्ती परीक्षा में महा घोटाला हुआ है। 9000 चयनित प्रतिभागियों में से 1000 प्रतिभागी छात्र भाजपा विधायक के कॉलेज के ही हैं। आश्चर्य की बात यह है कि 10 से 27 टॉपर चयनित प्रतिभागी भाजपा विधायक के कॉलेज के हैं। कांग्रेस ने आरोप लगाते हुए कहा कि बड़े स्तर पर महाघोटाला हुआ है। राष्ट्रपति से मांग की है कि पटवारी भर्ती घोटाले की निष्पक्ष जांच हो तथा दोषियों के विरुद्ध कड़ी से कड़ी कार्यवाही की जाए। बागली से रवि पाटीदार की रिपोर्ट।
क्या क्या किया आपने पता है? ये भी ले लो, वो भी ले लो, सारा माल खरीद लिया उनने मंडी में से। उस मंडी के से माल खरीदने के बाद आज जब उन मांग और पूर्ति का नियम अप्लाई होता है तो भ्रष्टाचार के माध्यम से जनता को भ्रष्टाचार परोसा जा रहा है। खुलेआम भ्रष्टाचार की जो दुकानदारी इन लोगों ने खोली है, आज जनता त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही है। मध्य प्रदेश भ्रष्टाचार का पर्याय हो गया। कर्नाटक 40%, लेकिन मध्य प्रदेश तो 80% से ऊपर भी चला गया। आज कहीं कुछ दिखने को नहीं मिल रहा। इसलिए मैं दावे से कह सकता हूँ भ्रष्टाचार इस चुनाव में एक बहुत बड़ा मुद्दा होगा और जिसको लेके हम जनता के बीच जाएंगे।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।